कैसे आसमा में सुराख हो नहीं सकता एक पत्थर तो तबियत से उचालो यारो दुशन कुमार की ये दो लाइने किसी भी इंसान को मोटिवेट करने के लिए कुछ मकसद को अचीव करने के लिए काफी है इसी तरह के मकसद एक सोच जो है वो जम्मू के एक लड़कें देखी एक सपना देखा कि मैं देश भर में अपना नाम करूँ इवन कि दुनिया में अपना नाम करूँ और वो सपना पूरा हुआ और इतना बड़ा अचीवमेंट उन्होंने हासिल की कि आज चल मेरा पुत जैसी एक कल्ट फिलम है कैसी फिलम जिसे पंजाबी पसंद करने वाले या देश में को अगर उनको लैंगविज पंजाबी आती है तो उस हर एक व्यक्तिने मूवी देखी होगी और यही कहा होगा कि वाह क्या चीज़ बनाई है वही शक्स आज हमारे साथ मुझूद हैं जन्जोट सिंग जी जो की जम्मू के रहने वाले हैं यह जानकर काफी जदा मुझे भी प्राउड हुआ था जब मैंने चल मेरा पुत देखी और उसके बाद जाना कि जन्जोट जी जम्मू के हैं सरस्वागत आपका दिन्यूज अब की यह जब अच्छी है नौ टेलिंग अंटोल स्टोरी जोर कहीं सारे लोगों को मुझे लगता है कि जन्जोट जी आपकी स्टोरी नहीं पता वह भी हम बताएंगे बर चल मेरा पुत कैसे यह आईडिया आया किस तरह से आपने यह सोचा कि मुझे यह मूवी बनानी है और इतना बड़ा पंगा लेना कि इंडिया पाकिसान के बेस्ट से बेस्ट करेक्टर्स को अपनी इस फिलम में लाना है और देश बर में जो है दुनिया बर में वो आज जाने जा रहे हैं और चल मेरा पुत की विज़े सबसे पहले मेरी बेसिकली डेब्यू फिलम थी आलन एक स्टोरी मेरे पास एक जिसका तब नाम था सांजा पंजाब तो वो स्टोरी आई उसमें ऐसा ही था बट उसमें आर्टिस्ट नॉर्मल एक स्टोरी थी कि एक कमरे में इंडिया और पाकिस्तान के जो इलीगल्स हैं जो यहां से जाते हैं वो रहते हैं और उनके बीच में कुछ जगड़ा होता और बीच में लाइन आए थी उस स्टोरी को हमने डेवलप किया फिर हम फिर हम ने सुचा कि क्यों ना जो पाकिस्तान वाले आर्टिस्ट हैं वो उनी को लिया जाए जो लेंदे पंजाब से हैं जिनको हम फोन पे रोज देखते हैं जिनके ट्रामाज हम ह बहुत करीब हैं तो एक सब्जेक्ट बहुत अच्छा था कि इल्लीगल्स पे क्योंकि इल्लीगल्स पे किसी ने भी काम नहीं किया था यहां से हम बहुत असानी से अपने ब्रदर को या सिस्टर को बोल देते हैं यार आईफोन बेच दो बड़ वो आईफोन आता कहां से है कितनी मेहनत करके आता है कितनी शिफ्टें लगा के आता है वो किसी को नहीं पता होता तो एक फिलम अच्छी मिल गी सब्जेक्ट अच्छा मिल गया मुद्दा मिल गया और उपर ये बात आगी कि यार इंडिया पाकस्तान अगर हम चड़ दे पंजाब और रहें क्योंकि ज किसे डिपार्टमेंट में काम किया है चाहिए कास्टिंग डिरेक्टर हो या चाहिए असिस्टेंट डिरेक्टर हो मैंने हर फिलम में कहीं न कहीं उनके साथ काम किया है एसोसेट रहा हूँ मैं उनके साथ तो मेरा प्यार उनके साथ अल्रेडी था तो हीसाइज कि यार कोई फिल्म कर लेते हैं मैं थी ऐक फिल्म है पर शायद आपको ठीक ना लगे कॉद्स urerी लाहौरिया की हुई थी पाक्स्तान पर उसमें ऐगी इंडिया पाक्स्तान वाले केरेक्टर जो पाकस्तान वाले केरेक्टर निग्हा उनसे मेरी बात हुईएconom तो हीसेज कि हाँ ये ठीक है एक न्यू आइडिया है हम शुरू करते हैं कि शादी कब है तेरी में तीन तरीको चल ठीक है पांच को आजा शुरू करते हैं तो सफर शुरू हुआ जी चल मेरे पुत का ऐसे सफर शुरू हुआ पर एक बात उन्होंने कही थी कि हो सकता है कि फि मतलब बगवार ने अच्छा चाहिए बहुत सारा प्यार मिला और सेंसर बोर्ड ने हम ठेंक्स करते हैं इंटियन सेंसर बोर्ड को उन्होंने फिल्म को सेंसर दिया और फिल्म हुई चाल मेरा पूत वह मेरी एज़ पजल जी देब्यू चाल मेरा पूत बन गई उससे बहुत मतलब बहुत ज़्यादा पियार में एक थेटर में समझ सकता Biz रूहरे हार कंट्री मेंหर कंट्री में प्यार हमने डिसाइड करने वह आप किस तरह शल आरा चुआ प्र ragळिजार रहा है काम इसे अनुन कहmi सारी प्रीशानियां वहां पर बेसिकलि यह टाइल था नासिर पाजी की डायलोग हेट था लइडी के चार मेरेपोत भी तोbei वह मेरे जब भी थक्ति एह था लाभी हूं और हम काम पे मोटिवेट करते हैं और बहुत अच्छा लिखा सत्तावेरो वाली है न्यूजी लैंड हमारे ब्रदर है सत्तावेरो वालों ने लिखा गाया गुर्शब्द पाजी ने बहुत अच्छा गया है दुनिया बर में देख रहा था यूके में भी इसने एक रिकॉर्ड सेट किया कि सबसे ज़्यादा शेद पंजाबी मुवी जो है वहां पर चली है किस तरह से प्रोसेश चला कि आपको मोटिवेट किया कि नहीं और इसमें बनने चाहिए पार्ट और इसको आगे बढ़ाना चाहिए पहिए जो ह法 gotta 9 जूथके किए जो इ सोते हैं या कोई भी आप टीम मतलब टीम में कितने जब किसे भी फिल्म किसे भी Knights का जब सेकिन पार्ट या से को लिए कुछ भी आगे हम बना रहे होते तो जिम्मेदारियां जादा हो जातीगे हैँ अब एक मेरे दारी चाल मेरे बहुत बड़ी थी कि यार अब लोगों ने ये देख लिया है अब इससे नेक्स्ट क्या क्या कुछ ऐसा करें जो लोग सेकंड पार्ट में उनको न्यू लगे स्टोरी वही कंटीनू थी फिर हमने स्टोरी वाइज भी हमने थोड़ डिफरेंट किया कॉमेडी वाइज भी नेक्स्ट टैवल पर लेके गए जफरी खान साब एड हुए टू में रूबी अनम मैडम वह उनको एड किया टू में टू टू सबसे हाइस्ट ओपनिंग है और टिल ग्रॉसिंग टू सबसे अच्छी अभी त्री डर्निंग में हैं देखो त्री कहां तक जाती है अब पहले यही कंप्लीट खलते प्रोसेश कि आगे भी कुछ आ रहा है क्योंकि थर्ड देखने के बाद जितने भी हमने रिव्यू जो एक फिल्म औरड़ी शूट हो चुकी है गोलग बुग नहीं बेंक बटूआ पार्ट सेकंड तो वो औरड़ी शूट हो चुकी है उसका अब रिलीज प्रोसेस शुरू होगा पोस्ट प्रोडक्शन शुरू करूंगा भी मैं चुटियों पर हूँ तो कल पर सुटियों चाहूंगा कि इंडिया पाकिस्तान बच्पन में भी तो हम यहीं सोचते थे कभी लहाओ और जाएंगे इतना खुबसूरत अपना इलाका महां देखेंगे जब आपको लगा वहां पर लंडन में जब आप शूटिंग कर रहे थे किस तरह का महूल रहता था किस तरह से सुबह आके जिस पर पंच लग गया ना तो फिर सारा दिन उसी पर लगना है मतलब इफ्तिकार ठाकर साब ने आके जो फर्स टाइम किसको अगर मतलब पंच मार दिया ना मजा कर लिया या तो सारे बंदे फिर उस दिन उसी की वारी है तो मतलब बहुत अच्छा महाल होता ह जो आपने चल मेरे पूद में गर देखा होगा जो जिस गर पे रहते हैं वो गर हमने पूरा शूटिंग के लिए मतलब पूर लिया था हम उपर रहते थे नीचे शूटिंग होती थी बहुत अच्छा महाल था और किचन हमने किचन मतलब मौनिंग आना जिसने जो खाना है म मतलब मेरको कुछ भी कहाना है मैं ठाकर साब को बोलते हैं पाजी बना देना मैं शॉट लगा लो अच्छा आपका शॉट नहीं आप बना दू था इतनी देर मैं इनका शॉट ले लो नीचे से भी चले जाएंगे अहां मतलब वह जो गर है मैं एसा गर था वह एसे लगता तो अपना गर है अभी मैं लेंडन वैसे दस दिन के लिए था कोई शूटिंग के लिए नी तुम्हें स्पेशल उस गर पे जाकर आई यार वो लगता कि अपना गर है तो मतलब इतनी पॉजिटिव वाइब जब आपके साफ टीम ऐसी होती ना जिनकी पॉजिटिव वाइब पूरा गर्जस भी चाहिए कि इस बात पर गॉर करना चाहिए कि कलाकार के लिए सीमा नहीं होनी चाहिए क्योंकि कलाकार ने अगर comedy भी करनी है तो वो message देना है आप हमारी तीनों फिल्म्स देखो के तीनों में कोई नो कोई message आए तो कलांकरों के लिए सीमा नहीं होने चाहिए जिन्जो जी चल मेरा पुत की तो एक कहानी थी अप अपने बारे में थोड़ा बताए कि किस तरहां से मतलब आप जम्मू से निकले और चल मेरा पुत थर्ड पार्ट तक का जो सफर है वो थोड़ा हमारे दश्कों को बताए क्योंकि behind the scene या behind the story जो है वो लोगों को ज़्यादा समझनी चाहिए कि उसका process क्या है उसकी struggle क्या है उसकी मेहनत क्या है और इतनी जो चीज बनी है उसके पीछे का पूरा काम क्या है देखो process जो है process हर चीज का लंबा होता है मतलब यह नहीं कि सिर्फ मेरा हर बंदा जो किसी भी फिल्ड में है और किसी भी मैं चोटा सहाब को एक बताता हूँ कि मेरे रोही जोगराजी है जिनसे मैं direction मैं ने सिकhी है रोही जोगराजी बहुत बड़ा नाम है उन्होंने सूपरस्टार जेम्स उदर की फिल्म लिखी है जट जेम्स बॉन डारेक्ट की है सरदार जी डारेक्ट की है वो एक बोल रहे थे जब स्ट्रगल पीरियड था उनका तो हिसेज की मैं और मेरा फ्रेंड वहां खाने के लिए गए कहीं डिनर करने के लिए गए डिनर करने के लिए गए और अब बहुत हैज आज वहां पर चलते हैं जहां पर हमने श्रगल शुरू की थी तो बंबे में क्या होता है एक ना डोर मैटरी ट्राइप होता है कि गद्दी लगे हुए हैं तो सारे स्ट्रगलर्स वहां पर होते हैं जो स्ट्रगलर्स होते हैं तो वहां पर गए तो नौक किया और कोई न्यू फेस दिखा उनको ते न्यू फेस दिखा और सारे न्यू फेस तो रोहित पाजी को मन में बहुत हुआ यार कि यह आज भी यहां है कि मैं मतलब उनके साथ जाके बात करूँ कि यार अब अब घर वालों के साथ आपको टाइम स्पेंड करना चाहिए क्योंकि बहुत टाइम हो गया आपको स्ट्रील करते हुए उन्हों ने जाके पूछ लिय कि मतलब मतलब आप क्यूं हो या कि मतलब जब आप आए थे आपने ये सोचा होगा कि मैं हीरो बनूंगा वो अपने किसी दूसरी स्टेट को दे दिया कुं हीसेज असने लगे में सेज कीback करनले कि मैं समझा नहीं के तुम्हे कल दगता है कि और भूसिचन पर ब неп Spe прямо प्राइम निस्टर है या कोई भी मन्दा किसी भी पुजीशन पर बैठा है, उनकी एक जनम की तियरी नहीं है, एक जनम की महनत नहीं है, यह डिजायर है, जो आपने एक, मतलब आज अगर मेरी डिजायर है, कि मुझे एकस वाई जेड कार लेनी है, अगर मुझे इस जनम में नहीं मिली नहीं तो मुझे नेक्स जनम में पका मिलेगी, इस जैस कि मैं नेक्स जनम की तियारी कर रहा हूं, यह शारुक सलमान जो भी बिग स्टार्ज हैं, इनकी एक जनम की महनत नहीं है, फुज प्रोसेस से बात शुरूए, यह प्रोसेस बहुत लंबा है, तो हो सकता ह मेरी किसे जनम की डिजायर हो, उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ा, मेरी शुरुवात हुई थी एनिमेशन, मैंने कोर्स जोइन किया था यहां पर, मेरे फादर साब तब कहते थे कि जब तक तेरी शादी नहीं होती मैं तरको लखनपूर क्रॉस नहीं करना दूँगा, तो मैंने का ठीक है जी, तो एनिमेशन स्टार्ट की, एनिमेशन जब मैंने किया तो जो मैक सेंटर था, जमू वाला, वो बंद हो गया किसी एकारण, जो में ब्रांच थी बॉम्बे, उन्होंने स्टूडेंट्स को इमेल कर दिये कि आप इंडिया में जहां भी सेंटर हैं, नि स्कूल में पीछे बैटा लिखता रहता था, शौक एक था, बड़ पता नहीं था, ये शौक प्रोफेशन बनेगा, तो मैंने चंडिगर सेंटर जॉइन कर लिया, दो साल का कोर्स किया, देन उसके बाद मैं फिल्म इंडिस्ट्री में जर्नेल पाजी हैं, उन से मिला, तो ह मैं किसी के गर एनिमेशन उनको सिखाता था, मतलब सुबह खुद सिखता था, शाम को सिखाता था, तो वहां आते थे वो, और ही सेज की, कल शूटिंग ते जाना, और क्या चाहिए, तो प्रोसेस शुरू हुआ पहला दिन, दो साल में ने एक्टिंग की, फिर हिंदी फिल् फिल्मों का दौर शुरू हुआ, जाट एंजूलियट, फिर प्रोडक्शन करनी शुरू की, तीन-चार साल प्रोडक्शन की, फिर मेरी पहली फिल्म थी, जाट जेम्स बॉंड, एज अन एसिस्टेंट डिरेक्टर, रोहिद जुगराज बाजी के साथ, गिपी बाजी के सा जाट मैं बलेस्ट हों कि जानी पंजाब की टॉप 10 फिल्म्स है मैं सब में असोसेट हूँ, तरह भी फिल्म्स पूरा प्रोसेस चल रहा था कि ऐसी फिल्म बन जाएगी जो कि पंजाब इंडिस्ट्री में नहीं बड़की पूरे दुनिया भर में नाम कर देगी और पंजाबी का नाम जो है सबसे उपर हो जाएगी मैं पहले भी बता रहा हूँ कि पहले तो जब आप स्ट्रगल कर रहे हो तो आपको नहीं अंदाज़ा होता कि मेरी पहले फिल्म कौन सी होगी मतलब मैंने अपनी आखों के साथ देखा है कि ब्लेसिंग्स लेते हुए, लोगों को उनको ब्लेसिंग्स देते हुए, बहुत बड़ी बात होती है, बहुत टाइम लगता है वो ब्लेसिंग्स लेने, ऐसे ब्लेसिंग्स नहीं मिलती, तो मैं ब्लेस्नू की अमरिंदर पाजी के साथ रिदम बॉइस के साथ मैं काम कर रहा हूं मतलब मुझे उन्होंने मौका दिया सो बहुत बड़ी बात होती है जब एक घर से आप दूसरे शहर पे जाते और आगे टीम जब आपको अच्छी मिल जाती है ना तो आपके रास्ते क्लीर हो जाते हैं सो और जो पर्यूसर है जो बड़ी बात होती है अगर पर्ड्यूसर आपका बहुत क्रियेटिव हैं सो डिररेक्टर के लिए बहुत अजाती है जब आज तक पेरेंट्स ने किया कि कितने बच चुके और कहां हो और कितने मदब कुछ भी नेवर मुझे आज तो कोई बी ऐसा मोमेंट नहीं याद कि अगर उनों कोई क्वेस्टन किया हो वही होता है कि आपको ट्रस्ट एक असानी से नहीं बनता बनाना पड़ता है अब जब चल मिरा पुट्र लीज हुई घर वालो क्या रेक्शन था क्या फोन पर बात हुई या किस तरह से आप मिले और उनसे क्या रिएक्शन रहा पुराइब में जमू में नहीं था मैंने जय्मू में फर्स टाइम प्रेमिर किया था मैं ब McMबै में इधा था तो बहुत उ 2017 में वह बहुत फैन थे राजेश खना साब के मतलब मतलब उनके फ्रेंड अभी मुझे पताते हैं कि यह बाते मुझे पहले नहीं पता थी वह फ्रेंड उनके मुझे बता थे मुझे लगता है हिए उनकी ब्लैसिंग्स ही या मुझे लग रहा है उनकी ब्लैसिंग से हिमें मेरे से बहुत जाधा क्रिएटिव लोग पंजाब करें में मेरे से सीनियर कितने काम करें हैं बट आज अगर देखें तो फॉस्ट टॉप तरी फिलम्स आवर सी इसमें चाल मेरा blessings के नहीं हो सकता जम्मू के भी कहीं सारे आप दीरे-दीरे हम देख रहे हैं आर्टिस्ट बढ़ रहे हैं आप जम्मू में हैं आप जम्मू के हैं तो अगर इनकी बात ना करें तो मुझे लगत हो जाएगा किस तरहां का आपको लगता है कि यहां पर इंडस्ट्री बन सकती ह है या क्या स्कोप है यहां टैलेंट की कमी है या फिर अभी कुछ चीजें हैं जो में लानी पड़ेंगी जो आपने देश बर में दुनिया बर में गुम कर देखी है मुझे लगता है टैलेंट की कमी कहीं नहीं होती टैलेंट हर गर पे है हर गर पे टैलेंट है अभी मैं द होती है बात क्या है कि हमारी यहां पर या तो वह नहीं कर रहे एक बार is उनको होना पड़ेगा या इंडos out on कही ना कही हाना पड़ेगा अभी यहां पर स्कूप कर सकाu को है है को चाहिए कुछ न कुछ इन आर्टिस्ट के लिए किया जाए क्योंकि आज उनके पास टाइम है आज से दस साल बाद वो नहीं उतना वो कर पाएंगे जो आज कर सकते हैं और बंदे की बहुत सारी फिर बंदा एक वो लाइन चुन लेता है कि जिसको उसको लगता है कि हां मेरी फैमिली स्मूथ चले या कुछ भी बट वह जो आज टाइम है आज उनको डिसेजन लेना पड़ेगा कि मुझे कहां मूव होना है मैं यह नहीं कहता कि अभी गर मतलब मैं गल्त मेसेज नहीं दे रहा कि गर चोड़ दो बट पेरेंट्स को एक दू साल उनको दे देने चाहिए कि कोई पता नहीं कि किस आर्टिस्ट के अंदर क्या वो डिजायर वाली बात है कि हो सकता कि उसने पिसले जनम में यार कुछ मा का मौका मिल गया नहीं बंद हुआ होता तो शायद मैं भी आज एनिमेशन में मतलब एक कमरे में स्टूडियो में बैठके काम कर रहा होता है नहीं बंती हां होता तो बेसिकली दाने पानी की बात है वही मेरे डैड बोलते थे तेरे को शादी से पहले लखनपूरनी क्रॉस कर रहें देना तो दाना पानी है कि मैं आज अल्मोस्ट हर बड़ी कंट्री का खाना खा चुका हूं तो बात तो दाने पानी की है बस ही है कि टैलेंट की कमी नहीं है फरस्ट बात टैलेंट बहुत है जम्मों में सिंगर बहुत अच्छे हैं म्यूजिक बहुत अच्छा बन सब्ढें दो मेहीन पहले कश्मीर ओडिशन करके आया हूं, कि में किया है अपको पूरे इंडियय में नहीं कए पूरे जुआर्ड प्रोसेस में है, प्री प्रोड़क्शन ही एक साल की है, क्योंकि उसका सेट लगना है, उसके कॉस्ट्यूम्स है, उसमें आठ तो कॉस्ट्यूम्स डिजाइनर है, तो इस तरह की फिलम है, सोरण टाइम लगेगा उसको, बड़े है कि हमें, जम्मु को, हमने एक लिस्ट में ड पूरी उमीद और जिन्जों जी एक दो चीज़ आपसे पूछना चाहूंगा जब चल मेरा बन रही थी क्या ऐसी खास मुवमेंट साब कुछ याद है या मारे दर्शकों के साब साजा करना चाहें कि क्या-क्या मदलब वहां फन या क्या मस्ती रदिया कुछ मुवमेंट साब मस्ती पहले बिता चुक हो कि सुबह आके जिसको पंच लग गया तो सारा दिन फिर वह उसकी बेज़ती है शाम को या तो पार्टी देके जूटता था वह कुछ ऐसा था बाकि महौल बहुत बहुत पॉस्टिव बहुत फैमिली वाला महौल रहता था एक पहली फिलम थी सब को यह था कि हमने 100 परसंट देना है मतलब चाहे वह एक्टर है चाहे असिस्टेंट डिरेक्टर है चाहे स्पोर्ट बॉय है या कोई भी किसे भी डिपार्टमन का इवन शूटिंग खतम होने के बाद पोस्ट प्रडक्शन में भी चाहे बैक्राउंड मुजिक डिरेक्टर ह हर बंदे को यह था कि यार यह फिल्म कुछ करेगी है डिफरेंट है हमने 100 परसंट देना है तो जब ऐसी वाइब्स आपके साथ जुड़ जाती है तो गुर्शबद जी का एक बीद में चाल मेरा पूत मैं पता नहीं आपने पहले भी इसमें कहीं जिकर किया था इंटर में आपको बता रहूं हो कि हार मुवमेंट से जुड़ा हुआ है हार मुवमेंट साइन करने जाता है तो एक मार प्रोडक्शन असिस्टेंट था यूके में वह दो हफ्ते के बाद चुटी लेल था कहां जाना यार साइन करने जाना है मतलब यह सब रियालिटी है और जब लड़की की शादी है चाचा डोल बजा रहा है यह मैंने अपने फैमिली फ्रेंड्स की देखा जो अपने बेटियों की शादी में नहीं पहुंच सके जिए यह रियलिटी है वह चल मेरे पूट खिट होने का कारण पहला कारण यह है कि बहुत रियलिटी करीब है क्योंकि लो बाप उसका गालिया निकालता रहता है तो हर बंदी के साथ किसी तरह किनेक्ट करती है जो आखरी आप से आपने कहा है लिखता भी था गाता भी तो कुछ अगर आप सुनाना चाहें मारे दश्कों को अपनी तरफ से या कुछ बोलना चाहें ताकि वह उनको भी लगे कि नह ही जो मारा सपना है जो हमने सोचा है कहीं न कहीं हम अचीव करेंगे और यह एक शुरवाज जो है आपकी तरफ से भी एक मोटिवेशन मिले होने गाना लिखना तो चलो अभी मैं नहीं करता तो वह एक शौक था जब स्टार्टिंग जब चिंगारी लगती होती है तो तब मैसेज तो यह है कि मेरी रिक्वेस्ट आप कहलो कि अच्छा म्यूजिक सुनो अच्छी फिलम्स देखो जो गलत मैसेज़े जैंगानों में वह हम एवाइडी करें तो बैटर रहा क्यूंकि अच्छा म्यूजिक और अच्छी फिलम्स ही आपको एक अपना एक टार्गेट र चलना बहुत जुरूरी है हाँ थोड़ा टाइम लगता है हर फिल्ड में हर बंदे को टाइम लगता है उस वही है आप चलते रहो पॉजिटिव रहे के बहुत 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 दिन्यवाज जूजी आपके टाइम के लिए और इतनी ने लिए फैन मुवमेंट है क्योंकि चल मे रेंगते रही रुकिये मत और इनों ने वो जो है कहावत वो जो पूरी कहानी है वो सच की है कि इनों ने चलते चलते आज इतना बड़ा मुकाम हासिल किया और चल मेरा पुछ जैसी इतनी नायाब मुवी जो है वो पंजाब इंडिस्ट्री को हमारे इंडियन इंडिस्ट् के लिए मुझे और मेरे कान परसुन कमल सिंग को दीजा धन्यवाद